तो हेलो गाइस, कैसे आप सभी लोग, स्वागत है एक और न्यू गेम प्ले में। और आज हम दोबारा से खेलने जा रहे हैं कार सेलर simulator डीलरशिप। तो गाइस एक बार फिर से मैं आ चुका हूं अपने ऑफिस पर और आज फिर से कार लेकर आएंगे और उन्हें सेल करेंगे। गाइस यहाँ पे अपने ऑफिस पर काफ़ी सारा कचरा हो रखा है गाइस, और ये पता नहीं क्या है यार, ये कुछ लेवल जैसा है यार, ये धीरे धीरे अनलॉक हो रहा है यार। देखो एक तो मैंने खुद नहीं कर दिया यार, अनलॉक हो चुका है, दूसरा नहीं होगा अभी तक। चलो भाई देखो मुझे अभी पता नहीं कि ये असल में है क्या, लेकिन फ़िलहाल यहाँ पे कचरा हो रखा है, उसको मैं डस्टबिन में डाल देता हूँ। ऑफिस की थोड़ी सी सुबह सुबह सफाई कर देता हूँ, उसके बाद में हम लोग काम शुरू करेंगे हमारा। चलो भाई तो कचरा डाल दिया, सफाई कर दी है। अब जल्दी से चलते हैं हम लोग विलेज पे चलते हैं यार गाइस, क्योंकि कार मार्केट पे तो कुछ खास मिलता नहीं है हमें। तो अब बिना देरी किए हुए मैं जा रहा हूँ सीधा विलेज पर गाइस, ठीक है। वहाँ से हम लोग दो कारें उठाएंगे आज। आप लोग जानते ही हैं मेरे पास में 13,438 डॉलर है अभी, जो कि बहुत कम है अगर देखा जाए तो, काफ़ी कम मानता हूँ इनको मैं। तो ये वाली कार बड़ी शानदार लग रही है यार गाइस। इस कार के बारे में पूछते हैं कितने की है ये कार। ओके चलो तो गाइस ये कार है 9,722 डॉलर की। तो इस गेम में पहली बार मैं इतनी महंगी कार लेने वाला हूँ। वैसे महंगी इसको नहीं कहेंगे, लेकिन मेरे हिसाब से महंगी मैं मान रहा हूँ, क्योंकि मैंने अभी तक इससे महंगी कार नहीं खरीदी। चलो भाई तो इस कार को तो हम लोग ट्रांसपोर्ट से भेज देते हैं अपने ऑफिस पर, जो कि मैंने भेज दी। और अब दूसरी एक और कार देख लेते हैं अगर सस्ती मिल जाए तो। वैसे अब मेरे पास में ज़्यादा डॉलर तो नहीं बचे, ये है 86,271 डॉलर की गाइस। तो ये तो बहुत ही ज़्यादा महंगी है, इसको तो लेने की सोच ही नहीं सकते हम लोग। वैसे यार गाइस मैं सोच रहा हूँ कि 3,716 डॉलर में कोई कार आ भी सकती है क्या? वैसे मुझे नहीं लग रहा कि आ जाएगी यार, वैसे आ तो सकती है यार, 2,500 डॉलर में भी मिल जाती है कार तो। चलो भाई तो ये वाली कार भी हम लोग नहीं ले सकते हैं। वैसे इसको कम प्राइस में बता सकता हूँ, एक बार कम प्राइस बता के देख लेते हैं गाइस। मैं इसको बता रहा हूँ 3,000 डॉलर में देगा तो ठीक है। इसकी कार की प्राइस थी 28,158 डॉलर और मैंने लगा है 3,000। तो भैया बंदे ने कम नहीं किए, उसने बताया कि नहीं भाई पैसे इतने ही रहेंगे, लेनी हो तो लो नहीं तो जाओ। तो इसलिए इस कार को मैं नहीं ले रहा हूँ गाइस, ले ही नहीं सकते तो कैसे फिर। चलो भाई तो चलते हैं जल्दी से। ये देख लो 28,158 ही है यार, दोबारा भी मैंने पूछ लिया उससे।
वो वाली कार एक बार पूछेंगे यार गाइस, लेकिन मुझे नहीं लग रहा कि यार दूसरी कार मुझे इतनी सस्ती मिलेगी। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने सभी से जाके पूछा कारों के बारे में, लेकिन किसी ने भी सस्ती कार मुझे सेल नहीं की। तो इसलिए मैंने सोचा कि यार चलो फिर ऑफिस पर ही चलते हैं, जो एक कार ली है उसको सेल करने का सिस्टम करते हैं। तो अभी मैं आ चुका हूँ अपने ऑफिस पर और अपनी जो कार है वो ऑटो रिपेयर में खड़ी हुई है, तो उसको लेकर आएंगे गाइस और फिर उसके बाद उसको सेल पर लगाएंगे। इधर की साइड में खटारा कार भी पड़ी हुई है। वैसे अभी देखो यार कलर वलर ये सब कुछ नहीं करवाएंगे क्योंकि अपने पास में इतने ज़्यादा डॉलर नहीं है कि हम लोग रिपेयर कलर ये सब कुछ कर करके सेल करें। तो भैया ले चलते हैं इसको सीधा ऑफिस पर। भिड़नी नहीं चाहिए यार, भिड़ने के बाद में क्या है कि जो कार है वो और ज़्यादा डैमेज हो जाती है और उसकी प्राइस और भी ज़्यादा फिर कम हो जाएगी डैमेज होगी तो। ये तो सीधी सी बात है। वैसे ये कौन सा मॉडल है मुझे नहीं पता यार, अभी चल के देख लेंगे। कंप्यूटर में सब कुछ आता है कि कौन सी कार है, कौन सा मॉडल है, मतलब वो सब कुछ लिखा हुआ आता है। तो इसको इधर की साइड में पार्किंग में लगा देता हूँ। चलो भाई इंजन कर दिया मैंने बंद और उतर गया हूँ मैं। कार जितनी अच्छी बाहर से नहीं दिख रही ना उतनी अच्छी ये अंदर की साइड से दिखाई दे रही है यार गाइस, ये तो बात कहनी पड़ेगी। तो अभी मैं अपने ऑफिस में कंप्यूटर पर आ चुका हूँ, एक बार यहाँ पे जाके देखते हैं। तो ये कार है भाई 2013 मॉडल और ये आई थी 9,722 डॉलर में और कार का ब्रांड है ऑडी। तो चलो यार गाइस इसको जल्दी से सेल पर लगाते हैं और उसके बाद में इसको 12,000 की लगा रहा हूँ गाइस मैं, देखते हैं कोई लेता है या नहीं। 10 की तो मानो ही सरी, इसको 10 की तो लगभग अपने ही पड़ी है ये, थोड़े से डॉलर ही कम रहे थे तो 12,000 डॉलर में शायद ये चली जाएगी गाइस, मेरा अंदाज़ा कहता है ये। चलो तो अब क्लाइंट के आने का इंतज़ार करते हैं। एक बार मैं फिर से चेक कर लेता हूँ कि प्राइस तो मैंने सही लगाई है ना, मतलब कोई ग्लिच तो नहीं हुआ है। तो कुछ ग्लिच नहीं हुआ है। और अब चलते हैं बाहर की साइड में। अरे यार ये हो क्या रहा है, थोड़ा सा मतलब जब हम किसी भी चीज़ से हटते हैं, मतलब जैसे कंप्यूटर से हटा मैं स्क्रीन से, तो थोड़ा सा टाइम लगता है सीधा खड़ा होने में इस बंदे को। तो चलो भाई अपनी जो कार है ये सेल पे लग चुकी है, टैग लग चुका है इस पे सेल का। अब बस कोई कस्टमर आए यार कार को लेने के लिए। तो गाइस यार काफ़ी देर तक इंतज़ार करने के बाद में जाके अभी कस्टमर यहाँ पे आया है। चलो भाई देखते हैं ये कितनी प्राइस लगाती है अपनी कार की। तो गाइस ये दे रही है 11,507 डॉलर अपनी इस कार के। तो वैसे तो देखो अगर मैं इसको सेल करता हूँ तो मेरा फ़ायदा ही होता है, लेकिन मैंने इसके लगाए थे 12,000 डॉलर। चलो यार मैंने सेल कर दी उतने में ही जितने में वो लेना चाह रही थी, 11,500। ठीक है, क्योंकि फ़ायदा तो देकर ही गई है कार, और वो पैसे भी ज़्यादा ही दे रही थी, कम तो दे नहीं रही थी यार। अगर कम देती तो मैं उसको सेल नहीं करता, लेकिन वो जितने में आई थी उससे ज़्यादा ही दे रही थी, तो मैंने सेल कर दी है।
चलो भाई, तो अभी मैं आ चुका हूँ। आप लोगों ने कमेंट किया था कि भाई यहाँ पे जाओ और इस जगह का नाम है रेड बार। तो आप लोगों ने ये भी कहा था कमेंट में कि भाई वहाँ पे आपको अच्छी अच्छी कारें मिल जाएगी लेने को, सस्ती सस्ती। तो इसलिए मैं आया था यार गाइस। लेकिन यहाँ पे कारें तो है लेकिन कोई बंदा सेल नहीं कर रहा है यार। आप लोगों ने गाइस मुझे उल्लू तो नहीं बना दिया यार कहीं। चलो एक मिनट। और तेरी ये बंदा तो हथौड़ा सेल कर रहा है $500 में, आईपैड सेल कर रहा है $1500 में, और दो चीज़ें कमिंग सून में है, अभी तक पता नहीं क्या क्या सेल करेगा वो। अरे यार ये तो मैं गलत जगह आ गया यार, ये चीज़ें मुझे नहीं चाहिए। आप लोगों ने गलत जगह भिजवा दिया मुझे। तो चलो यार कोई बात नहीं, मैं इस जगह आया तो मुझे ये तो पता चला कि यहाँ पे आईपैड और हथौड़ा भी मिलता है। वैसे हथौड़े से होता क्या है यार, आगे जाके शायद पता चलेगा। आप लोगों ने भेजा तो मुझे सही जगह पर ही है यार, लेकिन यहाँ पे कारें नहीं मिल रही यार गाइस। आप लोग बोल रहे थे कि कारें भी मिल जाएगी, तो वैसा तो कुछ मुझे दिखाई नहीं दिया। और मैं समझ चुका हूँ ये जगह क्या है। बार का नाम आने के बाद में ही मैं समझ गया था थोड़ा थोड़ा तो, और बाकी अंदर आने के बाद में मैं समझ गया हूँ। टेबल कुर्सी लगी हुई है, बोतल रखी हुई है, तो क्या कहा जाए फिर उससे आगे। चलो भाई इस जगह मैं ज़्यादा देर टिकने नहीं वाला। मैं जाता हूँ यार भाई, चड्डी वाले भाई साहब मैं जा रहा हूँ, ओके बाय। यहाँ पे तुमसे हथौड़ा वथौड़ा अभी मुझे नहीं लेना है क्योंकि मेरे पास में इतने डॉलर नहीं है। चलो तो गाइस अब यहाँ से निकलते हैं यार। वैसे भी कार वार तो ले नहीं सकते हैं यहाँ पे। आप लोगों ने तो बस मुझे यहाँ पे भेजा था कि कार मिल जाएगी, लेकिन हाँ नई चीज़ ज़रूर पता चली मुझे। बर्गर भी मिलता है क्या यहाँ पे? पता नहीं यार गाइस, मिलता तो नहीं है वैसे। तो अभी मैं कंटेनर पे आ चुका हूँ गाइस सोने के लिए, क्योंकि सीधी सी बात है रात हो रही है और रात को सोना भी पड़ता ही है, नहीं तो सिर चकरा जाता है। $11,785 का आज हमारे फ़ायदा हुआ है यार गाइस, गेम ये बता रहा है, लेकिन कैसे हुआ है ये फ़ायदा मुझे नहीं पता। इतना तो फ़ायदा नहीं हुआ यार गाइस। अच्छा, वो मैंने कार सेल की ना तो उसके लिए ये बता रहा है कि ये फ़ायदा हुआ है तुम्हारे, लेकिन भैया उस कार पे फ़ायदा इतना नहीं हुआ है। उस कार पे फ़ायदा तो लगभग $1,000 का ही हुआ है, बाकी तो मेरे खुद के ही पैसे थे पहले के। तो अभी फिर से मैं विलेज पे आ चुका हूँ गाइस एक और कार लेने के लिए। और ये आंटी जी कुछ नहीं आई है शायद विलेज में रहने के लिए। चलो तो गाइस उधर चल के पूछ लेते हैं एक बार प्राइस क्या है उस कार की, क्योंकि इधर वाली तो मैं ले नहीं सकता था, उसकी प्राइस ज़्यादा थी। अब पता चल जाएगा कितने की है ये। तो ये कार गाइस लगभग $2,900 की है। तो ये कार मैंने ख़रीद ली है यार गाइस, लगभग 3,000 की मान लो इस कार को। और इसको हम लोग ट्रांसपोर्ट से भेज देते हैं अपने ऑफिस पर। अब चलो अगली कार पूछते हैं एक बार। एक तो इस गेम में है ना, मतलब जो प्राइस लिखी आती है ना वो बहुत ही ज़्यादा छोटी छोटी लिखी आती है, फालतू में इतने सारे ताम झाम जोड़ रखे हैं, हाय हेलो ये सब कुछ लिखा आता है, उनकी क्या ज़रूरत है।
चलो भाई वैसे प्राइस यार थोड़ी बड़े अक्षरों में लिखी आती तो और भी सही रहता। आप लोगों को शायद क्लियर दिखता नहीं होगा गाइस, मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि मुझे खुद को भी ठीक से नहीं दिख रहा है। इतना छोटा सा प्राइस लिखा आता है यार, मतलब वो कहते हैं ना जैसे कोई एड आता है तो उसमें नीचे लिखा आता है कंडीशन अप्लाई, और फिर उसके बाद रूल्स लिखे रहते हैं बिल्कुल छोटे छोटे बारीक बारीक अक्षरों में, हम लोगों ने देखा है ना। तो असल में रूल्स तो वहाँ पे छुपा दिए जाते हैं और बाकी चीज़ें सामने दिखा दी जाती है। वही बात चल रही है यहाँ पे। तो इससे पूछते हैं एक बार। हाँ भाई, अरे भाई नहीं ये बहन है शायद। $19,000 की है ये कार। भैया थोड़े टाइम बाद अपने पास में भी हो जाएंगे इतने डॉलर, अगर मैं दिमाग से खेलता रहा तो। एक मिनट, ये $15,627 की है गाइस ये वाली कार। बढ़िया बात। चलो आगे चलते हैं। मुझे नहीं लग रहा है कि कोई और कार मुझे मिल जाएगी गाइस, मुझे नहीं मिल रही है अब कार। तो ये जो विलेज है ना गाइस, ये दो हिस्सों में बटा हुआ है। एक तरफ तो कारें मिलती है, लेकिन दूसरी तरफ मैं जाके देखा नहीं था कि उधर की साइड में असल में क्या मिलता है। तो अभी मैं दूसरी साइड आ चुका हूँ और दूसरी साइड मुझे सिर्फ घर दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पे कारें वारें कुछ भी सेल नहीं होती है, यहाँ पे लोग भी नहीं रहते हैं, सिर्फ घर है। चलो भाई इसका भी पता चल गया, इसकी भी पोल पट्टी खुल गई कि यहाँ पे क्या था और क्या निकला। अब मैं वापस से उधर वाले विलेज पे कैसे जाऊँगा यार, दीवार कूद के जाऊँ क्या? चलो उधर घूम के जाते हैं गाइस, आगे से जाना पड़ेगा। हाँ मुझे चेक करना था एक बार इधर आके कि भाई इधर आखिर होता क्या है, मिलता क्या है, तो इसीलिए मैं आया था। और अब मैं आ गया हूँ वही रियल वाले विलेज में। यहाँ पे देख लो फिर से कारें आ चुकी है, लेकिन मुझे क्या है कि देखो मेरे पास में $12,224 है अभी तक गाइस, और मुझे इस रकम में कोई मतलब कार मिल नहीं रही है। हर एक कार या तो ज़्यादा महंगी है, हाँ ज़्यादा महंगी ही मिल रही है, सस्ती भी नहीं मिल रही। जैसे कि 2500 या $3000 में अगर कोई कार मिल जाए तो वो भी मैं ख़रीद लूँ, लेकिन वैसी भी कोई कार नहीं मिल रही, सिर्फ एक मिली है। तो अब उसी को ही सेल करना पड़ेगा हमें। तो गाइस एक बार हम लोग है ना कार मार्केट पे होकर चलते हैं, ठीक है। कार मार्केट पे हो सकता है कि हमें कोई कार जितने अपने पास में डॉलर है उसमें मिल जाए। देखिए पूछते हैं अब प्राइस, अगर कोई कार होगी आने वाली तो आ जाएगी अपने। नहीं यार ये कार मैं नहीं ले सकता हूँ गाइस, अभी मैं आपको प्राइस नहीं बताऊंगा क्योंकि वो छोटे छोटे अक्षर रहते हैं, तो इसलिए इतना मतलब इतनी देर लगेगी। उससे बढ़िया है कि मैं मतलब जो कार आ सकती है वही सीधा आपको बोल दूँ। हाँ गाइस ये वाली कार आ सकती है और ये वाली कार मैंने ख़रीद ली है और इस कार की प्राइस है $8,481। तो अब मुझे कोई और कार लेने की ज़रूरत नहीं है गाइस, सही कार मिल गई मुझे। तो इसका यार ट्रांसपोर्ट का ऑप्शन क्यों नहीं आ रहा था, अब जाके आया है। मुझे लगता है कि वो कार जा रही थी ना तो उसको जाने में टाइम लग गया यार, यही हो सकता है और तो क्या बात होगी। या फिर ये भी हो सकता है ग्लिच हुआ हो कुछ।
चलो भाई तो आगे एक और बार देख लेता हूँ। ये तो महंगी कार होगी यार, इसका तो पूछना ही बेकार है, काफ़ी ज़्यादा डॉलर में होगी। हाँ ये मैं ले सकता हूँ शायद। नहीं भाई ये भी नहीं ले सकता मैं, क्योंकि ये कार 18,000 की थी गाइस और 18,000 डॉलर मेरे पास में नहीं है। तो अब मैं निकलता हूँ यहाँ से। ये वाली और एक बार देख लेते हैं अगर आने की हुई तो। नहीं भाई ये भी नहीं ले सकता, वही ज़्यादा प्राइस है इसकी भी। ओके चलो यहाँ पे थोड़ा सा घास हो रखा है और वहाँ पे ही कुछ बंदे बातचीत कर रहे हैं। अरे सांप वाप आ जाएगा ना तो फालतू में वो हो जाएगा, हट जाओ यहाँ से। जंगल के रास्ते है भाई, घास में सांप ही रहते हैं। मैं जल्दी से ऑटो रिपेयर पे जाता हूँ, वहाँ से अपनी दोनों कार लेकर आते हैं इधर ऑफिस एरिया में। अब इतने दिनों से मैं सोचता था कि यार एक साथ दो कार हो मेरे पास में, दो कार हो, दोनों को एक साथ सेल करूँ। अब जाके पहली बार ऐसा हुआ है कि दो कार मैं एक साथ सेल करूँगा। नहीं तो इस गेम का भी कुछ ना कुछ सिस्टम तो है यार गाइस, मतलब एक कार अगर हम लोग खरीद लेते हैं ना तो दूसरी कार मिलने में बहुत ही ज़्यादा मुश्किल आती है। मतलब जितने अपने पास में डॉलर होते हैं ना उतने डॉलर की कार हमें मिलती ही नहीं है, या तो उससे बहुत ही ज़्यादा महंगी मिलेगी या फिर मिलेगी ही नहीं। मतलब मिलती तो है यार लेकिन ज़्यादा डॉलर में रहती है, यही है बात। चलो भाई मैं कुछ ज़्यादा स्पीड में लेकर आया इस कार को, इसीलिए भिड़ गई वो। कोई बात नहीं, भिड़ गई तो भिड़ गई, अपना क्या जा रहा है, लेने वाले का जाएगा जो जाएगा। वैसे प्राइस भी वो अपनी ही कम करेगा। एक कार मैं ले आया हूँ गाइस और अब दूसरी कार भी ले आता हूँ जल्दी से। एक साथ डबल डबल कार सेल होगी आज पहली बार अपने ऑफिस पर। आज तो मतलब मेगा सेल चल रहा है गाइस दीपावली का। वैसे दीपावली अभी तक आई नहीं तो आप लोग मान लो यार, फिर भी एडवांस में मान लो आप लोग। चलो पहले देखो कार को स्टार्ट करो ना तो पहले आगे लेनी चाहिए, उसके बाद में पीछे लेनी चाहिए, वो एक मतलब हिसाब होता है। मैंने देखा है ना लोगों को, इसलिए बता रहा हूँ। मेरे पास में तो है नहीं कार। हाँ लेकिन मैं नकली वाली बहुत चलाता हूँ यार, देख लो अभी भी चला ही रहा हूँ। इसको इधर की साइड में ले लेते हैं यार गाइस। पूरा तेरी किधर की साइड में ले गए यार, मैं उल्टी घुमा दिया यार कार को। चलो इधर ले लेते हैं यार, उल्टी की उल्टी इसको। हाँ यार अब तो सीधी हो गई है गाइस, उल्टी नहीं है वो सीधी हो गई। अंदर आते हैं जल्दी से और अपने कंप्यूटर पर देखते हैं एक बार। यार गाइस ऊपर की साइड में आप लोग देखो कि ऑफिस is open लिखा आ रहा है, फिर उसके बाद में ऑफिस is dirty, मतलब मेरा ऑफिस गंदा है एक तरह से ये बता रहा है गेम। तो गंदा कहाँ से यार, मुझे तो कोई कचरा दिखाई नहीं दे रहा। कहाँ पे है भाई कचरा, कहाँ पे क्या है जो ये ऐसा लिखा दे रहा है यार। धूल मट्टी जम गई के यार, हटानी पड़ेगी शायद, पता नहीं यार। पोछा वोछा लेकर आना पड़ेगा अब, झाड़ू पोछा लगाना पड़ेगा। 2953 डॉलर में आई थी ये वाली कार, तो इसको हम लोग कर देते हैं, कितने में करें यार, 4000 डॉलर में कर देता हूँ जल्दी से।
पुट ऑन सेल, ओके कर दिया पुटापुट, और इसको कर दिया पुटापुट। $10,000 में पुटापुट हो गई इसकी भी। चलो दोनों कार एक साथ सेल पे लग गई है, एक BMW है, एक होंडा की कार है। तो थोड़ा सा नाम अलग रहता है लेकिन समझ जाते हैं समझने वाले कि हाँ ये कौन सी कंपनी की, कौन से ब्रांड की कार है। तो दोनों पे टैग लग चुका है सेल का, एक कार उधर है, एक कार इधर है। और मैं अभी कोशिश कर रहा हूँ अपने ऑफिस की छत पे चढ़ने की, लेकिन मैं चढ़ नहीं पा रहा हूँ यार। यहाँ से जा सकते हैं क्या ऊपर यार गाइस? क्या है कि मैं चढ़ने की ट्राई इसलिए कर रहा हूँ, मैं बंदर इसलिए बन रहा हूँ, इतनी देर में कोई क्लाइंट भी आ जाएगा ना अपने, तो वो बात है। नहीं यार यहाँ से नहीं हो सकता है कुछ भी, कोई क्लाइंट आएगा वो भी देखेगा कि कार सेल करने वाला पागल हो गया है शायद। पूरा तेरी में चढ़ गया गाइस। अब आप लोग बोलोगे कि पीछे क्लाइंट आ चुका है, उस पर भी ध्यान दे लो यार, चढ़ना वढ़ना बाद में कर लेना, अभी वो भी चला जाएगा। हाँ तो पूछते हैं इनसे कितनी प्राइस दे रहे हैं ये अपनी कार की। तो गाइस ये मुस्कंडा है ना, मान गया यार गाइस, 10,000 में ले रहा है ये अपनी कार को, जितनी प्राइस मैंने लगाई थी उतनी में ही लेकर जाएगा ये। तो चल दे देते हैं तुझे, ले जा, खुश रह। ओके गाइस तो दे दी मैंने उसको कार। हैं क्या हुआ, ये एक कस्टमर और भी तो आया था यार, वो कहाँ गया? अच्छा वो उसी कार के लिए आया था यार गाइस, दो कस्टमर हो चुके थे उसके लिए, और इस सस्ती वाली के लिए एक भी नहीं आया। हाँ महंगी वाली कारों का आजकल बोलबाला है यार, सस्ती को कौन पूछता है, वो बात है ना। सही है बात वैसे, आने दो, देखे किसी को, कोई तो आएगा, बस थोड़ी सी देर में आएगा। गाइस उधर आपको वो ट्री दिखाई दे रहे हैं ना, मतलब वो ट्री असलियत में रियल के ट्री नहीं है, वहाँ पे एक तरह से एक दीवार बनी हुई है। मैं वहाँ तक जाके देख कर आया हूँ, वहाँ पे दीवार है और उस दीवार के पास में जब आप जाएंगे तो वहाँ पे बस ऐसे ट्री बने हुए हैं और वो दूर से ऐसे लगता है कि हाँ भाई बहुत ही ज़्यादा हरे भरे ट्री है। तो इतनी देर हो गई मुझे भाषण देते हुए, लेकिन अभी तक कोई आया नहीं यार गाइस इस कार को लेने के लिए। इस कार को कोई लेने आएगा भी या फिर आज रात ही हो जाएगी यार। ओके चलो एक मैडम जी आई है। मैडम जी स्वागत है, आपके लिए चाय मंगवाऊँ या कोल्ड ड्रिंक? नहीं देखो हम मतलब कोल्ड ड्रिंक इतनी महंगी नहीं पड़ती है, सस्ती आ जाती है। तो गाइस चलो देखते हैं ये कितनी प्राइस देती है। इसने बोला है कि भाई 4000 तुमने लगाए हैं, मैं दे रही हूँ $3216। भाई ये क्या है, मजाक चल रही है क्या? मैं एक मिनट इसको प्राइस बताता हूँ। 3500 दे दो, नहीं मानी है, $3216 ही दे रही है यार गाइस, क्या करूँ।
इसको जाने दूँ क्या, भेज दूँ क्या इसको यार गाइस? चलो यार गाइस मैंने इसको कार नहीं दी है, इसको भेज दिया है मैंने। हाँ यार इतनी भी सस्ती नहीं देनी मुझे, हाँ देनी तो है लेकिन क्या बिल्कुल ऐसे ही दे दूँ उठा के। तो गाइस काफ़ी देर लगी, उसके बाद में एक और क्लाइंट आया है और अब इससे पूछ लेते हैं। मैं तो यूं ही खड़ा था यार, मतलब परेशान हो गया था कि क्लाइंट आए उसके बाद में उससे बात करें। तो अब आ चुका है, अब चलते हैं और उससे बात करते हैं। हाँ तो भाई साहब अब आप बोलो कितने डॉलर दे रहे हो आप? 3404 डॉलर दे रहा है ये। इसको थोड़े से ज़्यादा बता सकता हूँ क्योंकि इसने पहले से पैसे ज़्यादा बताए हैं। तो गाइस मैंने इसको 3500 बताए हैं, इसको ज़रूरत थी, इसने ये बोला I need, तो ये ले गया है 3500 में। चलो भाई तो अपना काम ख़त्म हुआ, छुट्टी हो गई। तो बस यार गाइस आज के लिए इतना ही। अगर आज का ये वीडियो आप सभी को पसंद आया हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। अगर आपने अभी तक हमारा फेसबुक पेज फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से जाइए फॉलो कीजिए, लिंक आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ पे जाइए फेसबुक पर और वीडियो को देखिए और लाइक भी कीजिए गाइस, ठीक है। बाकी चैनल पे भी सपोर्ट दिखाइए। तो हम मिलेंगे एक और न्यू गेम प्ले में, तब तक के लिए बाय।